बिस्मिल्लायरख्मान रहीम स्टूरेंट्स माइन अमेंस नासर सेथ खान और मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट लेक्टर्स जो है वह लेकर आ रहा हूं और इंट्रडक्शन तु स्ट्राइडस्टिक्स आज हमारा जो फर्स्ट लेक्चर होगा वह थोड़ा इंट्रडक्ट करने जा रहा हूं तो इस निए भूट आप से डिसक्राइब करूंगा चैप्टर नेम्स ऑफ स्टाइडस्टिक्स थर्ड पॉइंट है पेपर पैट्रन ऑफ सेटिस्टिक्स और दें प्र मैं आपके साथ शेयर करूंगा सैंप्ल पेपर ऑफ सब्स्राइड स्टैस्टिक्स तो फॉर्स्ट पॉइंट को पहले डिसक्स कर लेते हैं डेट इस बुक टाइटल ऑफ स्ट्रेस्टिक्स है किस बुक को मैं फॉलो कर रहा हूं और किसके एकॉर्डिंग जो है मैं अपनी सारे इंपॉर्टेंट लेक्शुर्स रहा है वह आपके साथ शेयर करूंगा जो बुक से यहां में यह पर डिसक्स करूंगा और ऑपोर्डिंग में तौंपें के ससर्ण सारति इंपंच टोपिक्स जो भीतमां थुलो एक्ससाइज क्वेब आपके साथ शेयर करूंगा इसुड के टाइज शेयर कर सब्सक्राइं असे कबहुत इसमें किन किन लिख आज नंबह भ टोटल नबर ओफ चाप्टर्स वे इन इस बूग दैर एट चैप्टर्स तो फो फॉर्स चैप्टर्स वीडिए वो आपका इंट्रदक्शन होगा 2nd chapter presentation of data, 3rd chapter measure of location, 4th chapter measure of dispersion, 5th chapter index number, 6th chapter regression, 7th chapter is correlation, and last chapter analysis of time series. 3rd point जो आज के लेक्चर में मैंने आपके सार डिसक्स करना है वो that is paper pattern of statistics, statistics का paper two parts में divided है, first one is the objective type, और second one is the subjective type, section A आपका objective type का होगा, और section B and C जो है वो आपके पास included होंगे in subjective type में, है, right left side में इसके time को distribute कर दिया है, time जो है वो आपका total time 3 hours का होगा, full paper के लिए, लेकिन 25 minutes जो है for objective paper के लिए, for 2 hours and 35 minutes for the subjective paper के लिए, और right side में इसके marks के distribution given है, total marks आपके subject statistics के paper, hssc1 के लिए for 85 marks है, और 85 marks में objective के marks होंगे, वो आपके 17 marks होंगे, और subjective type के लिए आपके पास 68 marks होंगे, further जो है वो इसको, इसके marks के distribution जो है, वो B and C sections के लिए, अलएदा-अलएदा जो है, वो given होगी आपको, तो अब हम इसका objective और subjective type को अलएदे लएदे डिसकस कर लेते हैं, तो question wise, objective type में हमारा पास, जो section A है, इसमें question number 1 आप given होगा, और वो MCQs type का होगा, 17 MCQs आपको given होंगे total, और आपने total 17 की attempt करने होंगे, 1 marks for each MCQs, so 1 multiply by 17 equal to 17, 17 marks आपका objective होगा, then फिर आपको एक subjective type paper जो है, वो दिया जाएगा, और उसमें आपके पास 2 sections given होगे, section B and section C, section B जो है, वो आपका short questions का होगा, उसको question number 2 से जो है, वो mention किया क्या होगा, total हमें 19 questions जो है, वो given होंगे short questions और इसमें 14 आपने attempt करने हैं, और ये questions जो है, वो included होंगे definitions plus short numericals, तो इनके marks के distribution जो है, वो आपके पास 3 marks for each short questions और 14 आपने attempt करने हैं, 3 multiply by 14, which is equal to 42, तो total आपके पास 42 marks का जो पेपर होगा, वो आपका section B होगा, और section C जो है, वो long questions का होगा, और इसमें आपके पास गिवन questions होंगे, question number 3, 4 and 5, और इसमें आपने total 13 questions आपको given होंगे, 2 questions आपने attempt करने होंगे, out of 3, और इसके distribution जो है, वो आपके पास 13 marks का 1 long questions होगा, और दो कुसिस आपने जब अटेम्ट करने हैं तो तोटल आपके पास 26 मार्क्स हो जाएगा और यहां पर यह कुस्टिन नबर 345 यह फुल एक 13 मार्कस कुस्टिन बी गिवन किया सकता है लेकिन उसके साथ जार पार्ट्स भी आपको जो सकता है तो यह आपके पास सेक्शन की इसके बाद फूर्थ पॉइंट ने आप से डिस्कस करना था वो सैंपल पिपर्स आपको दिखाने थे तो सेंपल्स पिपर्स पूइ of statistics 1 तो यह sample paper आपके साथ share कर रहा हूं और इसमें आप देख सकते हैं आपके पास question number 1 है और section A mention है total mark 17 है और आपके पास 17 mcqs given होंगे और हर mcqs के against 4 options होंगी one option is the correct option इसको आपने choose करना होगा तो यह आपके पास objective type का paper होगा which 17 marks का second paper जो आपके साथ share कर रहा हूं वो objective type का होगा और यह आपके पास यहां पे इसमें दो sections है left पे आपके पास section B है और इसका marks आपके साथ यहां भी mention है which is 42 और यह अपने 14 इसमें questions को attempt करना है short questions को और यह short questions जो हैं वो आपके पास mixed है तमाम chapters से लिए गए हैं कुछ इसमें short questions होंगे और कुछ जो है short numericals और plus definitions है right side section C mention है और इसके marks में हो total marks 26 है और इसमें एक पुरा questions जो है वो 13 marks का भी given है और कुछ जो है तो यह आपके पास यहां पर तीन questions given होंगे और आपने two questions तो टोटल यह है यह आपके पास 26 marks का subject होगा section C और 42 marks का section B है ठीक है students यह आपके पास यहां पर subjective type का paper जो है उसका मैंने यहां पर आपके साथ शेयर हिया है और इसमें आपके साथ यहां शेयर करेंगा first lecture of statistics one तो आपने का feedback जुरूर देने हैं अलापिस अलापिस अलापिस